नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में आपको बता दें कि आज कल सभी के दिमाग में एक प्रश्न बहुत चल रहा है कि क्या महेंदर सिंग दोनी वर्ल्ड कप के बाद सयास ले लेंगे ऐसे में हम आपको इसी बाद को लेकर महत्वपून खबर लेकर आए हैं तो आये जानते हैं खबर दोस्तों पूरी खबर जरूर पढ़ें दोस्तों आपको बता दें कि भारतिय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महिंदर सिंग दोनी आज कल रांची स्थित्त घर पर अपने परिवार के साथ समय बिताने में व्यस्त हैं भारत और आस्ट्रेलिया के बीच खेले गए टीन चीडट मैच में उन्हें टीम में शामिल नहीं किया गया था चेयन समिती के अनसार यह हुनकी मर्जी से हुआ था वह युवा खेलाडियों को मौका देना चाहते थे बता दें कि अभी ये माना जा रहा है कि दोनी अभारत के लिए टीडट मैच नहीं खेल पाएंगे क्योंकि उनकी जगए टीम में शामिल किये गए युवा विकेट की पर बल्ले बाजरिशव तंत ने अच्छा प्रदर्शन किया है आपको बता दें कि अगले साल 2019 इंगलेंड में वर्ल्ड कप होना है और इसके लिए अभी से खिलाडियों के प्रदर्शन को देखा जा रहा है ऐसे में हर खिलाडी बेहतर प्रदर्शन कर अपनी टीम में जगह बनाना में लगा हुआ है आस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाले वन डे श्रीन खला में दोनी खेलते हुए नजर आएंगे ऐसे में उन पर भी अच्छी प्रदर्शन करने का दवाव आवश्य होगा बता दे कि इस से पहले भारत के पूर्व कप्तान और महान बल्लेबास सुनील गावसकर ने एक इंटर्व्यू में कहा है कि दोनी को घरेलू टूर्नामेंट में शामिल होना चाहिए क्रिकेटिक सपर्क्स का भी यही मानना है कि दोनी को घरेलू मैच खेलना चाहिए जिससे उनकी प्रैक्टिस बनी रहेगी आपको बता दें कि आस्ट्रेलिया में मैदान पर दोनी को बेहतर प्रदर्शन करते हुए देखना चाहेंगे लेकिन यह बात भी सही है कि अगले साल इंग्लेंड में होने वाले वर्ल्ड कप के लिए उनसे अनुभवी और कोई नहीं है इसलिए वर्ल्ड कप में तो उनका खेलना तह है इसको लेकर सेलेक्शन समिती कोई भी जोखिम नहीं उठाना चाहेगी बता दें कि 37 साल के दोनी अभी भी टीम के सबसे फिट खिलाडी माने जाते हैं उनकी विकेट के पीछे चुस्ती और फुर्ती उनकी उम्र सके मेल नहीं खाती है लेकिन धीरे धीरे उनके क्रिकेट से दूरी बनाना सैयास की ओर इशारा तो जरूर कर रहा है ऐसे में अनुमान लगाया जा सकता है कि वर्ल्ड कप के बाद दोनी सैयास ले सकते हैं लेकिन इसके बारे में आदिकारिक और से कुछ नहीं कहा जा सकता है दोस्तों आपको क्या लगता है कि वर्ल्ड कप के बाद दोनी सैयास ले सकते हैं कमेंट करके जरूर बताएं